हेलो एवरीवन, आज हम लोग epulis के बारे में बात करेंगे। epulis क्या होती है? एक गम की बीमारी होती है, एक मसूड़े की बीमारी होती है। Epulis is a tumour like enlargement situated on the gingival और एल्वियोलर म्यूकोसा। epulis एक ट्यूमर की तरह ग्रोथ होती है जो कि जिंजिवा पे यानी गम्स पे दिखाई देती है। It is a reactive growth. ये क्या होती है ये भी हम देखते हैं। एक्चुअली हम देखते हैं कि पहले epulis होता क्या है। किसी भी मोड में अगर इन गम्स पे इंजरी हो जाए, injury to gum, mode of injury कुछ भी हो सकती है, चोट किसी भी तरीके से लग सकती है, लेकिन अगर यहाँ पे चोट लग गई है यानी इंजरी हुई है तो कहीं ना कहीं यहाँ के आसपास के जो टिश्यू होंगे वो डैमेज होंगे। अब अगर यहाँ के टिश्यू डैमेज होंगे तो इनकी हीलिंग की आवश्यकता होगी, तो यहाँ पे रिपेयरमेंट होगा। कई बार क्या होता है, इसी रिपेयरमेंट के दौरान इनकी ग्रोथ की जगह ओवर ग्रोथ होने लगती है और इसी ओवर ग्रोथ को epulis कहते हैं। तो होता क्या है, यहाँ पे सबसे पहले इंजरी होती है और इंजरी के रिस्पॉन्स में ग्रोथ होता है। इस रिस्पॉन्सिव ग्रोथ को हमेशा रिएक्टिव ग्रोथ कहा जाता है। अब हम epulis के पैथोजेनेसिस पे देखते हैं कि इसके पीछे पैथोलॉजी क्या होती है। तो अभी हमने देखा कि epulis एक तरीके की इंजरी की वजह से होता है और जब भी इंजरी होती है तो वहाँ पे हीलिंग के लिए ग्रेनुलोमेट, ग्रेनुलेशन टिश्यू या फाइब्रोसाइट्स पहुँच जाते हैं। अब फाइब्रोसाइट्स पहुँच जाते हैं तो फाइब्रोसाइट का काम क्या होता है कि वो वहाँ पे फाइब्रस डालते हैं या कोलेजन डालते हैं, जिसके वजह से वहाँ का जो वाउंड है, जो चोट है, वो हील करना शुरू हो जाए। ग्रेनुलेशन टिश्यू का भी काम यही होता है कि वहाँ पे पहुँचने के बाद ये नई ब्लड वेसल्स बनाते हैं या किसी भी तरीके से करके वो वाउंड जो होता है उसको कवर करके हीलिंग करते हैं। कई बार क्या होता है कि ये जो हीलिंग प्रोसेस होती है वही ओवर ग्रो हो जाती है या कह सकते हैं हाइपरप्लेजिया हो जाता है इन सेल्स का। हाइपरप्लेजिया का मतलब होता है कि इनका जो नंबर होता है वो इंक्रीज हो जाता है और इनका नंबर इंक्रीज हो जाएगा तो जो ग्रोथ होनी है वो ओवर ग्रोथ हो जाएगी and that is known as epulis. Differential diagnosis of epulis, यानी अगर गम्स पे, मसूड़ों पे एक्स्ट्रा ग्रोथ देखने को मिलती है तो ज़रूरी नहीं है कि हर वक्त ये epulis ही हो, तो और क्या-क्या कारण हो सकते हैं उसकी तरफ हम देखते हैं। तो एक अदर कॉज में आता है ट्यूमर। ट्यूमर बेनाइन, बेनाइन का मतलब नॉन कैंसरस ट्यूमर। बोन का जो बेनाइन कैंसर होता है that is known as osteoma कहते हैं या ऑस्टियोक्लास्टोमा। अगर मैलिग्नेंट है तो एमीलोब्लास्टोमा, ये एमीलोब्लास्ट का कैंसर होता है।
कई बार सिस्टमिक डिजीज, सिस्टमिक डिजीज का मतलब होता है ऐसी डिजीज जो सिस्टम में हो, जीआईटी सिस्टम में हो सकता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में हो सकता है, रेनल सिस्टम में हो सकता है, तो किसी भी सिस्टम में हो सकता है। लेकिन एक जीआईटी की बीमारी होती है आईबीडी यानी इंटेस्टाइन बाउल डिजीज़, उसमें भी कई सारे सिम्टम्स आते हैं जिसमें माउथ अल्सर और स्वेलिंग ऑन गम्स यानी epulis देखने को मिलता है। एक बीमारी होती है ब्लड कैंसर, ब्लड कैंसर, इसमें भी गम्स की स्वेलिंग देखने को मिलती है और ब्लीडिंग देखने को मिलती है। एक अलग बीमारी है सरकाइडोसिस। सरकाइडोसिस में क्या होता है कि कई सारे इन्फ्लामेटरी सेल्स या तो लंग्स में कलेक्ट हो जाते हैं या किसी और ऑर्गन्स में कलेक्ट हो जाते हैं, जिसके वजह से लंग्स में प्रॉब्लम होती है, स्किन में रैशेस देखने को मिलते हैं, लिम्फ नोड इंक्रीज हो जाता है और गम्स में स्वेलिंग देखने को मिलती है। कुछ और भी कॉजेज होते हैं जिसकी वजह से epulis होती है, जैसे कि विटामिन सी की डेफिशिएंसी। विटामिन सी की डेफिशिएंसी को स्कर्वी कहा जाता है, या डायबिटिक के जो पेशेंट हैं, जो लोग स्मोकिंग करते हैं, उनमें देखने को मिलती है। कई बार क्या होता है कि ये ड्रग इंडिकेटेड होता है। ड्रग इंडिकेटेड का मतलब होता है कि कई बार ये दवाओं का साइड इफेक्ट होता है, जैसे कि मिर्गी, फिट्स, फिट्स में एक दवा दी जाती है फेनिटोइन। कई बार फेनिटोइन की वजह से ये epulis देखने को मिलता है, या कई बार हाइपरटेंशन में कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स दवा जो दी जाती है, इसके वजह से epulis देखने को मिलता है। कुछ स्पेशल पीपल में कुछ चीज़ों को लेकर के एलर्जी होती है, जैसे कि ये एलर्जी च्यूइंग गम के थ्रू हो सकती है, सिनामोन दालचीनी की वजह से हो सकती है, टूथपेस्ट की वजह से हो सकता है ये एलर्जी, या कुछ स्पेसिफिक फूड आइटम की वजह से एलर्जी हो सकती है, और इस एलर्जी की वजह से epulis देखने को मिलेगा। अब epulis के कॉज क्या-क्या होते हैं, तो epulis का जो सबसे पहला कॉज होता है वो प्लेक होता है। दांतों के पीछे अक्सर एक पीली पपड़ी देखने को मिलती है, ये एक्चुअली 90% पीपल्स में होता है। तो ये जो पीली पपड़ी होती है इसी को प्लेक कहते हैं। अब चूंकि ये 90% पीपल्स में देखने को मिलता है, इसका मतलब ये हार्मफुल कतई नहीं है। प्लेक क्या होता है, अपने आप हटता रहता है और आता रहता है। ये यूजुअली ब्रश करने के बाद ख़त्म हो जाता है और 4 से 11 घंटे के बाद या 12 घंटे के बाद ये फिर से आ जाता है। लेकिन कुछ एक्स्ट्रा लिगेंड पर्सन जिन्हें ब्रश करना नहीं पसंद होता है, खासकर स्टूडेंट को ठंडी में, तो इनमें क्या होता है कि ये ब्रश अगर नहीं करते हैं तो वो जो प्लेक होता है, जो पीली पपड़ी होती है, वो वहाँ से नहीं हटती। अब वहाँ पे अगर पीली पपड़ी जमा होगी तो कहीं ना कहीं वहाँ पे इन्फेक्शन होगा, माइक्रोब्स वहाँ पर आएंगे। माइक्रोब्स आएंगे तो वो जो शुगर कंटेंट होता है कुछ माउथ में, या जो फूड से शुगर कंटेंट मिलता है, उसको एसिड में कन्वर्ट करते हैं। अब अगर माउथ में एसिड बन रहा है, कंटिन्यूअस बन रहा है, तो कहीं ना कहीं वो इंजरी करेगी। अब इंजरी या तो टीथ में करेगी या तो गम्स में करेगी। तो गम्स में अगर इंजरी होगी तो वहाँ पे इन्फ्लामेशन होगा और गम्स के इन्फ्लामेशन को जिंजिवाइटिस कहा जाता है। अब।
इंजरी को हील करने के लिए फिर वही प्रोसेस ग्रोथ होगा और कई बार ओवर ग्रोथ देखने को मिल जाती है, जिसकी वजह से epulis हो जाता है। या कुछ और रीजन होते हैं, जैसे कि जब बच्चों में दूध के दांत टूटते हैं तो उनमें परमानेंट टीथ देखने को मिलता है, और जब परमानेंट टीथ आता है तो कई बार उनमें epulis का फॉर्मेशन होता है। या कुछ जो बूढ़े बुजुर्ग लोग होते हैं जिनका दांत हिलता है उसको सर्जिकल रिमूव करवाया जाता है, बट अगर सर्जरी के दौरान दांत का कोई भी पोर्शन वहाँ पे बचा रह गया तो वहाँ पे इन्फ्लामेशन होगा, इन्फेक्शन होगा, कई बार उसके वजह से ओवरग्रोथ और epulis देखने को मिलती है। एडेंटुलस टीथ, एडेंटुलस टीथ का क्या मतलब होता है कि जो दांत गिर गए हों, कई बार क्या होता है कुछ लोगों में दांत गिर जाते हैं और कुछ उनमें से कुछ लोग एक्स्ट्रा शौकीन जो दांत लगवाने की कोशिश करते हैं, जिसको आर्टिफिशियल डेंचर कहा जाता है। जो दांत आर्टिफिशियली लगवाया जाता है that is known as artificial denture. कई बार क्या होता है आर्टिफिशियल डेंचर हैं जो दांत लगवाए जाते हैं वो सही तरीके से फिट नहीं हो पाते हैं, इल फिटिंग डेंचर जो होते हैं उसके वजह से मसूड़ों में रबिंग होती है, रगड़ होती है, रगड़ भी एक तरीके की इंजरी होती है जिसके वजह से ओवरग्रोथ और epulis देखने को मिल जाएगा। लास्ट कॉज is मल अलाइनमेंट। कई बार क्या होता है दांत का मल अलाइनमेंट होता है, यानी कुछ लोगों के दांत टेढ़े मेढ़े आगे पीछे होते हैं, उनको करेक्ट करने के लिए ब्रेसेस का यूज किया जाता है। कई बार लोग ब्रेसेस गलत तरीके से लगा लेते हैं और गम्स में रबिंग देखने को मिलती है जिसके वजह से epulis फॉर्मेशन हो सकता है। इस फिगर में ये जो ब्रेसेस यूज यूज किए गए हैं this is known as braces, और कई बार इसके गलत इस्तेमाल से रबिंग होती है और epulis फॉर्मेशन हो सकता है। डायग्नोसिस, कि epulis के डायग्नोसिस कैसे बनाएंगे, तो अगर दांतों के बीच यानी मसूड़े में एक्स्ट्रा ग्रोथ मिलती है तो पहले तो डिफरेंशियल डायग्नोसिस होती है, बट हम कितना भी श्योर क्यों ना हो कि epulis होगी, एक डेंटल एक्सरे ज़रूरी होता है। या कई बार क्या होता है इसकी सर्जरी होती है, तो सर्जरी में जो मांस निकाला जाता है उसको हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन करवाया जाता है कि क्या ये सिंपल टिश्यू है या इसमें कहीं ट्यूमर तो नहीं है या अदर एनीथिंग। अब epulis का डिवीज़न होता है, epulis को कैसे हम क्लासीफाई करते हैं, तो epulis क्या होता है कि किसी भी एज में किसी भी सेक्स यानी मेल फीमेल में हो सकता है, बट मेनली ये फीमेल्स में कॉमन है। मे बी फ्लेसी, फर्म और हार्ड, या तो ये फ्लैशी हो सकता है, मांस की तरीके से सॉफ्ट हो सकता है, या फर्म यानी हार्ड हो सकता है। ये epulis सिंगल हो सकते हैं, पूरे मसूड़ों में पूरे मुंह में सिर्फ एक epulis फॉर्मेशन होगा, या मल्टीपल हो सकते हैं, कई सारे epulis बनेंगे, या जनरलाइज्ड हो सकते हैं कि पूरे मसूड़ों में epulis फॉर्मेशन होगा।
It may be red in colour और गम कलर, यानी ये लाल भी हो सकते हैं और गम कलर यानी मसूड़ों के कलर के भी हो सकते हैं। ये मसूड़ों के आगे यानी एंटीरियर टू गम हो सकता है या मसूड़ों के पीछे पोस्टीरियर टू गम हो सकता है। टाइप्स ऑफ epulis यानी epulis का क्लासिफिकेशन जो है वो पांच होते हैं, पांच टाइप के epulis पाए जाते हैं: myeloid, fibrous, carcinomatous, pyogenic and congenital. तो अब हम एक एक epulis को ध्यान से देखते हैं। फाइब्रस epulis, फाइब्रस का मतलब होता है, फाइबर का जो मतलब होता है वो कोलेजन, यानी इस epulis में जो ग्रोथ होगी वो कोलेजनस होगी। फाइब्रस epulis जो होता है वो सबसे ज़्यादा कॉमन होता है और ये होता क्यों है? इल फिटिंग डेंचर, यानी आर्टिफिशियल जो दांत लगवाए जाते हैं उसके इल फिटिंग की वजह से हो सकता है, कैविटी की वजह से हो सकता है और प्लेक की वजह से हो सकता है। तो फाइब्रस का क्या मतलब होता है कि कोलेजन, यानी जो ग्रोथ होगी वो कोलेजन के द्वारा होगी, यानी उसमें कोलेजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होगी। कई बार क्या होता है, जो इसमें epulis होता है मैक्सिमम जनरलाइज्ड epulis देखने को मिलते हैं। जनरलाइज्ड epulis के बीच में अक्सर एक कैनाल बन जाती है, उस कैनाल को epulis fissuratum कहलाता है, उसे epulis fissuratum कहते हैं। Epulis का ट्रीटमेंट क्या होता है, या तो इसको सर्जिकल रिमूव करा दीजिए या फिर कोई कॉज है उसको रिमूव करिए। जैसे अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है तो उस चीज़ को आप मत खाइए। नेक्स्ट इज माइलॉयड epulis या इसको जियांट सेल epulis कहा जाता है। जियांट सेल क्या होता है? Giant cell actually collection of many cells होते हैं। ये बहुत कम देखने को मिलता है। ये होता क्यों है? मेनली डेंटल एक्सट्रैक्शन की वजह से, यानी अगर दांत निकलवाया गया तो, या फिलिंग ऑफ टीथ या कमिंग ऑफ परमानेंट टीथ, जब नए दांत आते हैं उसके लिए होता है, उसके वजह से होता है। जो epulis होती है, जो इसके हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन होता है उसमें जियांट सेल देखने को मिलता है, इसीलिए माइलॉयड epulis को जियांट सेल epulis कहलाता है। यानी माइलॉयड epulis में जो भी टिश्यू हम निकालते हैं अगर उसको हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन कराएं तो उसमें कुछ बड़े बड़े सेल्स दिखाई देते हैं और बड़े सेल्स को जियांट सेल कहा जाता है। ये ऑस्टियोक्लास्ट की तरह इनकी एक्टिविटी होती है। ऑस्टियोक्लास्ट का मतलब होता है जैसे वो सेल्स बोन के जो ऑस्टियो को यानी बोन को क्लास्ट मतलब कट करें, इनकी एक्टिविटी उसी तरीके से होती है। कई बार epulis का फॉर्मेशन इतना हार्ड हो जाता है कि जो गम्स के में बोन जो होते हैं उनमें डिप्रेशन होने लगता है और उस डिप्रेशन को कपिंग कहते हैं। कप, कप का मतलब होता है हमेशा depression. Pyogenic granulomatous, pyogenic granulomatous जो होता है वो सबसे ज़्यादा कॉमन epulis होता है। ये मेलाइनमेंट ऑफ टीथ की वजह से हो सकता है जिसमें ब्रेसेस लगाए जाते हैं तार, या इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है। इसकी सबसे बड़ी प्रॉपर्टी क्या होती है, ये रेड कलर में होता है, डार्क रेड होता है, जैसे कि आप फिगर में देख सकते हैं। और अगर डार्क रेड है तो ऑब्वियसली इसमें वैस्कुलर सिस्टम बहुत ज़्यादा पाया जाएगा। कोई भी चीज़ बॉडी की अगर बहुत ज़्यादा रेड है, जैसे लिप्स हमारी बहुत रेड पाई जाती है comparison to other body organs, तो इसलिए होता है क्योंकि उसमें ब्लड वेसल्स बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं। सिमिलरली ये लाल होता है क्योंकि इसमें ब्लड बहुत ज़्यादा होता है, और अगर इसमें ब्लड ज़्यादा होगा तो हल्का सा छूने पे भी ये इजीली ब्लीड कर जाता है।
अब इसके नेम पे देखते हैं, पायोजेनिक ग्रेनुलोमेटस। पायो का मतलब होता है पस और ग्रेनुलोमेटस का मतलब होता है कि अगर कोई भी माइक्रोब्स को हमारे डब्ल्यूबीसी चारों तरफ से घेर लें, जैसे कि टीबी में देखा जाता है, that is known as granuloma. लेकिन इस epulis में ना तो पस बनता है और ना ही कोई ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन होता है, इस वजह से ये रॉन्ग एक्चुअली गलत है, सॉरी ये नाम जो है वो गलत है, बट ट्रेंड में है इसलिए हम लोग यूज करते हैं। कई बार क्या होती है, यही epulis प्रेग्नेंट वोमेन में देखने को मिलती है। प्रेगनेंसी के टाइम क्या होता है, एस्ट्रोजन का इंक्रीज हो जाता है, एस्ट्रोजन जो हार्मोन्स होती है वो इंक्रीज हो जाती है और उस हार्मोन्स की वजह से चूँकि फीमेल्स में भी ज़्यादा होता है तो कहीं ना कहीं epulis पे एस्ट्रोजन का जो इफेक्ट है वो ज़्यादा है और प्रेगनेंसी के टाइम पे ये और हो जाता है, इसके वजह से epulis देखने को मिलती है। और चूँकि प्रेगनेंसी में होता है इस वजह से इसको प्रेगनेंसी epulis भी कहते हैं। कॉन्जेनाइटल epulis, कॉन्जेनाइटल का मतलब होता है फ्रॉम बर्थ, यानी पैदा होते ही। तो कुछ बच्चों में अगर पैदा होते ही उनमें epulis है, that is known as congenital epulis. कई बार क्या होता है कि साइज़ कम होती है तो ये स्पॉन्टेनियस रिजोल्यूशन हो जाता है, मतलब अपने आप ठीक हो जाता है। लेकिन अगर साइज़ ज़्यादा है तो इसको सर्जिकली रिमूव करवाया जाता है। इसके सर्जिकल रिमूव को अगर हिस्टोपैथोलॉजी में देखें तो ये ग्रेनुलर दिखाई देता है और ग्रेनुलर इसलिए दिखाई देता है क्योंकि इसमें लाइसोसोम की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है। कई बार ये epulis कार्सिनोमेटस हो सकते हैं, यानी कैंसरस हो सकते हैं। अब अगर एपिथेलियल का कैंसर है that is known as carcinoma, सब म्यूकोसा का है that is known as sarcoma, और अगर बोन का है यानी एमाइलोब्लास्ट का है that is known as ameloblastoma. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन epulis के बारे में थी। So thank you everyone.